Hello friend, welcome back to our channel explainer angel और मैं हूं आपके दोस्त और होस्ट अन्नू। फ्रेंड्स, आज मैं nichang सीरीज के पार्ट थ्री का एक्सप्लेनेशन करने वाली हूं। पार्ट टू में हमने देखा था कि राजकुमारी की पूरी फैमिली की मौत हो जाती है और राजकुमारी जंगल में होती है, उसे कोई उठा ले जाता है। और अगर आपने अभी तक इसके बाकी पार्ट्स नहीं देखे तो जल्दी से जाएं, बाकी पार्ट्स को देखें, फिर इस पार्ट को शुरू करें। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है और मुझे यकीन है कि मेरे व्यूअर्स बहुत प्यारे हैं, अब तक इस चैनल को सब्सक्राइब कर चुके होंगे। तो हम भी बिना देर किए चलते हैं एक्सप्लेनेशन की तरफ। कहानी शुरू होती है, हम देखते हैं राजकुमारी को जो बेड पर होती है, लेकिन जब उसकी आंख खुलती है तब वो खुद को एक महल में देखती है, जहां राजकुमारी को पता चलता है कि जब वो बेहोश हुई थी तब इन लोग उसे यहाँ लेकर चले आए थे। फिर हम जू को देखते हैं जिसके साथ उसकी वाइफ भी होती है और जू की सिस्टर इन लॉ भी होती है। अब उन सबके पूछने के बाद nichang सिर्फ उन्हें अपना नाम बताती है, लेकिन जू का कहना होता है कि अगर वो सही एड्रेस बता दे तब उसे उसके घर छोड़ दिया जा सकता है। लेकिन nichang तो उन्हीं के घर में रहना चाहती थी क्योंकि उसकी फैमिली तो मर चुकी थी। तभी पता चलता है कि जू की सिस्टर इन लॉ एम्ब्रॉयडरी की एक बेहतरीन टीचर होती हैं और जू की वाइफ का कहना होता है कि nichang उसका दिल जीतकर उसकी स्टूडेंट बन जाए, इससे nichang की ज़िंदगी सुधर सकती है। जू की वाइफ nichang को बहुत पसंद करती है क्योंकि nichang की मासूमियत उसे बहुत प्यारी लगती है। यह सुनकर nichang फौरन ही टीचर के पास जाती है और उससे रिक्वेस्ट करती है कि वो इसे अपनी स्टूडेंट बना ले। लेकिन टीचर का कहना होता है कि इस वर्क को सीखने के लिए होशियार होना ज़रूरी है, जो कि तुम हो नहीं। यूं हर कोई इंसान इसे नहीं सीख सकता है। साथ ही टीचर nichang को फ्रॉड समझती है क्योंकि उसने अपनी आइडेंटिटी नहीं बताई होती। अब जू की वाइफ उसे रिक्वेस्ट करती है, साथ ही nichang भी रोने लगती है, जिसे देखकर टीचर के मन में दया आती है। तभी वो कहती है कि एडमिशन इतना आसान नहीं है, बहुत मुश्किलों से यहाँ पे एडमिशन होता है। अगर तुम्हें शौक है तो मैं तुम्हारा एक टेस्ट लूँगी, अगर तुम उसमें पास हुई तब तुम्हारा एडमिशन हो सकता है, लेकिन अगर तुम फेल हुई तब तुम्हें यहाँ से जाना होगा। और उसका ये टास्क था कि आंगन में रखी हुई तीन बाल्टियों को nichang को भरना पड़ेगा, वो भी सिर्फ 24 आवर में। nichang एक्सेप्ट कर लेती है क्योंकि उसके पास कोई दूसरा रास्ता भी नहीं था, या तो वो मर जाए या फिर यहाँ रह जाए। अब nichang पानी भरना शुरू कर देती है। वहाँ के सारे स्टूडेंट उसे देखते हैं, सबको काफी दया आती है क्योंकि nichang बड़ी मुश्किलों से पानी भर रही होती है। तभी टीचर का बेटा आता है जिसका नाम जोंग होता है। वो nichang से उसकी हेल्प करने के लिए कहता है, लेकिन nichang उसकी बात नहीं मानती और सारी रात पानी भरती रही। टीचर भी उसका ये जोश देखकर बहुत खुश होती हैं, लेकिन ये जाहिर नहीं करती।
लेकिन अभी भी वो nichang को शक की नज़र से देख रही होती हैं कि ये कोई गेम करने आई है। अब सुबह हो जाती है और बारिश होने लगती है, लेकिन वो बाल्टी भरी नहीं होती। तभी उसकी टीचर आती है और उसे कहती है कि तुम तो फेल हो गई। ये देखकर उसे भेजने लगती हैं, लेकिन nichang बहुत रोती है और बहुत सारे लोग भी वहाँ पर होते हैं जो nichang पे काफ़ी तरस खाते हैं। तभी nichang की नज़र बाल्टी पर पड़ती है जो पूरी तरह से भर चुकी होती है। तभी वो कहती है कि बाल्टी तो भर चुकी है, अब आपके कहने के मुताबिक तो मैं सेलेक्ट हो सकती हूँ। लेकिन टीचर का कहना होता है ये बाल्टी तो बारिश की वजह से भरी है, तुम्हें जाना होगा यहाँ से। जिस पर टीचर की बहन कहती है जिसकी हेल्प गॉड कर रहा है तो हम इंसान उसकी हेल्प क्यों नहीं कर सकते हैं। अब ये बात सुनकर वो टीचर खामोश हो जाती है और उसे किचन और बागानों के काम में सेलेक्ट कर लेती है। अब nichang अपने काम में लग जाती है, लेकिन टीचर का बेटा nichang को काफ़ी इम्प्रेस करने की कोशिश कर रहा होता है और साथ ही वो अपने आप को बहुत खूबसूरत भी समझता है। वो nichang से कोई भी चांस ऐसा नहीं छोड़ता जिसमें nichang से अच्छा बनने में देर की हो। लेकिन हमारी nichang तो अपनी ज़िंदगी में हुई ट्रेजेडी से काफ़ी परेशान होती है और इस पल में वो कुछ बनना चाहती है, जिस वजह से वो टीचर के बेटे से कुछ ज़्यादा ही खुश नहीं रहती। हालांकि वो nichang का बहुत साथ देता है। इधर शू के पास लियांग आते हैं, जिसका कहना होता है कि उसने अपने भाई को खोया है, जिसके बदले में शू को उसे कुछ पैसे देने होंगे, वरना शू को भी अभी मार डालेगा। ये सुनकर शू काफी डर जाता है और फौरन ही उसे पैसे दे देता है। साथ ही ये भी मना करता है कि ये बात किसी को शेयर नहीं करें, जिस पर लियांग राजी हो जाता है और पैसे लेकर यहाँ से चला जाता है। इधर nichang फील्ड में ग्रास को काट रही होती है, साथ ही तरसती हुई निगाह से स्टूडेंट को देख रही होती है, जिसे टीचर देखती हैं और उसके इन हालातों पे टीचर को काफ़ी तरस भी आता है। तभी वो nichang को स्टडी के क्लास में बुलाती हैं। ये सुनकर nichang काफ़ी खुश हो जाती है और क्लास के लिए रेडी हो जाती है, लेकिन उस पर किचन की काफ़ी जिम्मेदारी होती है, जिस वजह से होमवर्क को वो कंप्लीट नहीं कर पाती है। साथ ही क्लास की लड़कियां भी nichang से जलती थीं और मजाक भी बनाती थीं, क्योंकि nichang फीस पे नहीं करती थी। लेकिन उन सब में एक लड़की nichang की काफ़ी अच्छी दोस्त थी और nichang का काफ़ी सपोर्ट करती थी। अब एक रात होमवर्क ज़्यादा था, जिस वजह से nichang रूम में गर्ल्स के साथ होती है और लाइट ऑन करके अपना काम करती है, जिस पर बाकी लड़कियां उसे मना करती हैं। तब nichang कमरे से बाहर ठंड में जाकर बैठ जाती है और अपने काम को पूरा करती है। और nichang की ये चीज़ उसके टीचर देखती है, जिस पर उसे काफ़ी तरस भी आता है, लेकिन काफ़ी खुशी भी होती है कि अपने काम को सीखने के लिए वो कितनी अटल है। अब nichang बीमार पड़ जाती है, लेकिन वो टीचर जब उसका काम देखती हैं तो काफ़ी खुश होती हैं और nichang की बीमारी को देखते हुए उससे कहती हैं कि तुम चाची मी के कमरे में आज से रहोगी।
और ये बात सुनकर चाची मी काफी खुश हो जाती हैं, क्योंकि चाची मी nichang को काफी पसंद करती थी। इधर शियांग मोटा शू से मिलने आते हैं और अपने काम से रिलेटेड कुछ बातें करने की कोशिश करते हैं और दोबारा मुलाकात को कहकर यहाँ से चले जाते हैं। साथ ही जाते वक्त मोटा शू से कहता है, आते वक्त मेरा हिसाब लेकर आना, क्योंकि उसने शू के लिए काफी काम जो किया था। शू उसकी बात पर दबे मन से राजी होता है, क्योंकि मोटा अब काफी लालची हो रहा था। इधर nichang अपने अच्छे कामों से टीचर का दिल जीत लेती है, जिस, जिस वजह से उसके ग्रुप की लड़कियां उससे चलने लगती हैं। तभी टीचर का बेटा बिजनेस का हिसाब कर रहा होता है जो ठीक से नहीं कर पा रहा होता, और वो nichang की हेल्प लेता है जिसे nichang ठीक कर देती है। अब ये देखकर वो काफ़ी खुश हो जाता है, साथ ही चाची मी भी काफ़ी खुश हो जाती हैं। फिर एक दिन ऑर्डर पे कस्टमर का ड्रेस रेडी करना होता है, जिसकी जिम्मेदारी बाकी गर्ल्स पर होती है, लेकिन वो लड़कियां nichang से जलती हैं और उसने गेम किया, गलत तरीके से उसे एम्ब्रॉयडरी करवा दी। ये देखकर टीचर सारी गर्ल्स पर गुस्सा करती हैं, लेकिन उसने nichang का नाम लगा दिया, जिस पर टीचर को यकीन नहीं होता क्योंकि nichang तो ऐसी गलती कर ही नहीं सकती थी। लेकिन फिर भी उसे वो सजा देती हैं, साथ ही बाकी लड़कियों को भी सजा मिलती है। लेकिन चाची मी nichang को समझाती हैं कि टीचर दिल की बहुत अच्छी हैं, बस ऊपर से खराब हैं। तभी हम देखते हैं कि शियांग उस महल में आ चुका होता है जो nichang का महल पहले हुआ करता था। अब यहाँ का बिजनेस शियांग ही संभालेगा। तभी मोटा शियांग को बताता है कि राजकुमार क्वांग गाँव गए थे और वहाँ से सम्राट के लिए चीनी मिट्टी की बोतल तलाश कर रहे हैं, जिस पर शियांग कहता है कि वो एक कमजोर राजकुमार है, उसकी फिक्र हमें नहीं करनी चाहिए, बेहतर होगा कि अपने काम पर ध्यान दो। इधर राजकुमार अपने सेफ गार्ड के साथ बॉटल की तलाश में भटक रहा होता है। अब वो उसी मार्केट में होता है जहां राजकुमारी भी आई होती है। उसकी एक झलक तो मिलती है, लेकिन राजकुमार उसे पहचान नहीं पाता। अब राजकुमार की मुलाकात सू से होती है, जो राजकुमार को काफ़ी सम्मान देते हैं, साथ ही अपने घर रुकने के लिए भी कहते हैं। अब राजकुमार जब जू के घर आता है तो वो कपड़े से रिलेटेड कुछ अच्छे व्यापारी की तलाश की बात करता है, जिस पर जू अपने सिस्टर इन लॉ के बारे में बताता है। साथ ही ये भी कहता है कि वो बहुत फेमस डिज़ाइनर है। अब ये बात सुनकर राजकुमार को जू उनके पास लेकर जाता है। इधर वो टीचर अपने स्टूडेंट को एक काम देती है कि चाची मी के लिए उन्हें ड्रेस रेडी करनी है और उन्हें काफ़ी खूबसूरत बनाना है, इसलिए टीचर सारे स्टूडेंट को एक लाइन में खड़ा कराती हैं। तभी राजकुमार यहाँ पर आ जाता है, जिस, जिसकी झलक जब राजकुमारी को मिलती है तब राजकुमारी उससे बचने के लिए पीछे वाली लाइन में चली जाती है, साथ ही अपना सर भी नीचे रखती है। अब राजकुमार टीचर से बात करते हैं और उसकी नज़र जब गर्ल्स पर पड़ती है तब वो nichang को देखते हैं और मन में कहते हैं कि इसे हमने कहीं देखा है। अब राजकुमार जब राजकुमारी को देखते हैं तब राजकुमारी छिपने लगती है, लेकिन टीचर कहती है कि तुम्हें राजकुमार से ठीक से बात करनी होगी। खैर दो साल बीत चुका था और nichang ने सोचा कि अब तक तो वो मुझे भूल गया होगा।
जिस बात से nichang उसके सामने आती है और आई कांटेक्ट करके राजकुमार से एम्ब्रॉयडरी के अबाउट कुछ बात करती है। साथ ही राजकुमार के कहने पर वो इनकार करती है कि आपको कोई गलत फहमी हुई है, मैं nichang हूँ और आप जिसको कह रहे हैं वो मैं नहीं हूँ। लेकिन साइड में खड़ी लड़कियां राजकुमार को देखकर स्माइल पास करती हैं, क्योंकि राजकुमार की खूबसूरती देखकर वो सारी की सारी लट्टू होती हैं। लेकिन राजकुमार nichang पर शक करता है और कहता है कि मैंने तुम्हें कहीं देखा है। इस पर nichang साफ मना करती है कि मैं आपको नहीं जानती और ना ही आपने मुझे देखा है। लेकिन राजकुमार को अब भी उसकी बातें झूठ लग रही होती हैं और राजकुमार nichang को गौर से देखता है और कुछ याद कर रहा होता है। तभी इस एपिसोड का एंड हो जाता है। तो क्या राजकुमार राजकुमारी को पहचान सकेगा या फिर अनजान बनकर यहाँ से चला जाएगा? और शियांग राजकुमार के लिए कौन सा गेम प्लान कर रहा है, ये सब आपको पार्ट 4 में पता चलेगा। इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखें और बेल आइकन को भी प्रेस करके रखें, जिससे कि वीडियो अपलोड होते ही आसानी से आपके पास पहुंचे। साथ ही अपने फ्रेंड्स में भी शेयर कर दें। फ्रेंड्स, ये कहानी आपको कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में बताएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।